चात्रों की मांग समय सीमा के अंदर नहीं पूरी होने पर चात्र युवा संगर्ष समीती के चात्र सड़कों पर उतर आये और कॉलिज के गेट पर ताला जड़ दिया छात्री युवा संगर्ष समिती के जिला अध्यक्ष अभिशेक मीना कलोनी ने कहा कि हम पूर में भी साथ सूत्रिय मांगो को लेकर कॉलेज प्रशाशन को आवेदन किया था जिस पर कॉलेज प्रशाशन द्वारा दो महीने के अंदर हमारी मांगे पूर्ण करने का होने के बाद भी हमारी मांगो को पूरा नहीं किया गया अभी तक कॉलेज गेट पर ना तो CCTV कैमरे लगे ना ही गाड की विवस्ता हुई और ना ही कॉलेज के अंदर लाइट के लिए जरनेटर की सुईदा उपलब्द कराई गई हमारी मांगो को शिगर ही पूरा नहीं किय गया तो हम अनिशित कालिन धर्णा प्रदर्शन करेंगे इस अफसे पर छात्र युवा संगर्श शमिति के अभिशेक दिलखुष पवन हनुमान विक्की हरीश धीरज सुरेंदर बंटी राहूल हरियोम दिलखुष हनुमान प्रमोद रोईट सैट सेकड़ो छात्र करें धर्णा प्रदर्शनकर को एक ग्यापन सो पाता जिसमें हमारे मुक्य मांग सड़क को लेकर ती को लीच की शड़कर सड़क बिल्कुल जरजर बनी हुई है एक दूसरी मांग हमारी जो है दो है मुक्य गेट पर केमरे और सुरक्चक अर्मान दिया था लेकिन अभि त सब्सक्राइब और कोलेज का घेराव किया और ग्यापन देकर एक चेताव ने दिये कि अगर आने वाले समय में अगर 10-15 दिन के अंदर कोई कारवाई नहीं होती है तो हम आनिस्थित कालिन धरना परदर्शन करेंगे और भूख अड़ताल तक करेंगे झाहा हम रख श्ड़ताले सटाने वाले समय याज थे सकतमा करेंगे और कोई तक करेंगे दो किल रगी किवान पार सदितower कढ़ने बाले समय उकिग कि रीचाने करेंगे ऊटन उ लगए नहीं होता हैं